मार्ट इंटरमेश ने अपने नतीजे चारी किये हैं इस बार और अच्छे नतीजे बोलेंगे क्योंकि तिमाही दर तिमाही कम्पनी की ग्रोथ अच्छी रही है इनकी आये में करीब 7% की बढ़ती मार्जिन्स ओल्मोस्ट टेबल है और साथ ही नेट प्रोफिट में 45% का हमने इजाफा देखा है तिमाही दर तिमाही आए आगे समझते हैं कि किस तरीके की ग्रोथ आउटलुक की उम्मीद करें और उसके लिए अब हमारे साथ कम्पनी के CEO and founder Mr. Dinesh Agribal मौजूद है Very Good Morning Dinesh आपका स्वागत है 18 स्वादेश पे और सबसे पहले दिवाली की आपकी और आपको टीम को धीरोश उपकामना है तो दिनेश नतीजों पे अगर हम बात करें तो आपकी जो आई रही है दूसरी दिमाही में वो आपकी जो गाइडन्स आपने दी थी 5-6% की उसको एकसीट करती भी नजर आई है क्या आगे भी ये ट्रेंड हम बरकरार होते वे समझें और आगे के ग्रोथ आउटलुक और साथ ही आई के लिए क्या आप गाइडन्स देंगे अगे के लिए दिनेश जी तिमाही तिमाही आधार पर हम आपके नबस देख रहे थे उसमें में देखा कि इम्प्लॉई और जो अन्या आए खर्च था अधर एकस्पेसिस वो बढ़े हुए हैं क्या कोई स्पेसिफिक रीजन है इसके पीछे जी जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ अलग चैनलों पे पिछले साल से करीब इसी समय से हमने तेजी से कस्टमर काउंट बढ़ाने के लिए मैंन पावर में काफी इंवेस्मेंट किया और देड़ साल का पूरा पीरियड ऐसा था जिसमें की काफी अंसर्टेनिटी थी जब हमने कोई भी एंप्लाईज हायर नहीं किये थे तो काफी सारा कैच अप करना था और अगर आप देखेंगे तो उसका मुकु फाइदा मिल ही है और इसलिए यह आगे चलके हमको ग्रोथ में और भी साहता करेगा पर देनेशी इस बार नतीजों में अधर इंकम थोड़ी सी बढ़ती भी नज़र आई है क्या कुछ खास कारण जिसके वैसे यह जाम्प हमने देखा नहीं अधर इंकम में इसलेए प्वाटर में,ástक काफी सारा इंटरेस्स रेट का मुब्मेंट हुआ था और जिसकी वज़े से माक-टू-ं फ्रमार्केट लासिस थे और जो कि इस प्वाटर में थोड़ा स्टेबलाइद हुने की व्यज़े से माक-्टू-ंस अखेंस और इसके अलावा ये भी समझा चाहेंगे कि margin को लेकर आपने FI23 के लिए guidance दिया था करीब 28-30% का उसको लेकर क्या expect कर रहा है? ये मेरे कहाल से वो 28-29% के बीच में ही रहना चाहिए margin क्योंकि आप देखी रहे हैं कि cost on demand power side across the industry बढ़ रही है और especially technology में और sales में तो इस वज़े से थोड़ा सा pressure है लेकिन मैं ज्यादा बारी नहीं करूँगा I think 28-29% maintain करेंगे हैं ओके दिनेशी आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुने के लिए और दर्शकों को बताने के लिए किस तरीके का growth outlook है company का बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे इंडिया माट के management जहां पे आकी के लिए growth outlook को लेकर वो positive है हाला कि उन्होंने guidance में कोई भी बदलाव नहीं किया है जो कि revenue और साथ ही इनके margins के front पे हो और अगर stock specific action भी देखें तो almost support rate करता हुआ आपको इंडिया मार्ट इंडमेश का IPO का stock price दिखेगा पर पिछले